हमारे बाई, बड़े बुज़ूर, हमारे बच्चे, सबका बंदन और गंदन और बहुत धेर सारा प्यार प्यार से याद आया, प्यार की बासा अगर किसी में सिखाई है तो वो है राधा प्यार बहुत ही मजबूत होता है प्यार से सभी को बाना जा सकता है प्यार को गलत तरीके से नहीं लिया जा सकता है काना ने जब ब्रिंदावन छोड़ा था तो मात्र ग्यारा साल चप्ता दी हुए थे वो उस मर में कैसा प्यार होगा आप लोग समझ सकते हैं एक बच्चे जो प्यार करते हैं बहुत ही मिश्चर करते हैं आज हम उस धर्दी से चलके आए हैं जो इतियास बना रहा है ये बाजबा सरकार हो हैं पे सारे इतियास बना रही है ये बाजबा सरकार जो भी बोलती है जश्ट उसका उलिटा करती है ये कहती है ये महिलाओं को संमान देती है बेटी बढ़ाओ, बेटी बचाओ का नारा दिया इसने आप सोच सकते हैं लखिमपुर खीरी में ही पस्गवा में एक महिला का ये बाजबा वाले ही चीर हरण करते हैं एक माँ मारत में चीर हरण हुआ था एक इस युग में चीर हरण हुआ जो कि लखिमपुर में हुआ हमारे खिसान जो एक साल से अपनी लड़ाई लड़ रहे थे उस लड़ाई को लखिंपुर में भी आगे बढ़ाया जा रहा था तो हमारे ग्रह मंत्री का बेटा पीछे से गाई चड़ा के कुचल देता है ये भी वहीं का इतिहास है ये कहते हैं महिलाओं का सम्मान करो कितना सम्मान ये सरकार दे रही है ये आप लोग समस देखते है कि जो भी करती है जूट किसी बाद कुछ नहीं बोलती है क्रोना दो साव रहा लेकिन दारू नहीं बंदुए क्यों दारू से सब्सक्रादा टेक्स किरता है बरबादी पैसे आएगी आप लोग अगर पढ़े लिखे हो तो इस चीज को समझें दारू नहीं बंद करी थी क्योंकि वो साव आपकी नस पकड़े हुए है नस पकड़े हैं आपकी कोई किसी का सोसड नहीं करता है हम लोग अपना सोसड खुद करवाते हैं अभी चुनाव आ रहा है आप जहनते हैं आपके मत से सरकार बनती है जो कि आपको राजा कहते हैं वो हमारे आपकी तेन होती है अगर हम वोड नहीं डालेंगे तो ये राजा नहीं बनेंगे तो आप लोग अपनी दागत दो पहचानिए और अगर दुबारा अभी तक इतना नुफ्सान किया अभी ये जुनाव आने वाला है तो आपका गेवू चावल जो भी फ्री में दे रही है लालच में मत आईएगा और अगर लालच में आगया तो आगे आप लोगों का क्या होगा कोच लिजिए अभी पंख है थोड़ा सा समझने के लिए हम नहीं कहेंगे आप किसी एक की सर्कार बनाएए आप अपने यहां का जो सबसेंचा ब्यक्ति हो ब्यक्ति किसेंच को चुलिए ना आपके बीच में रहता है रादिल आप लोग जो अल्दे होगे एक तरफ चल देते हो वो इस तरफ से बड़ी समस्या है हमारी और वोड के समय में जो दारु मुर्गा में बिखने लगते हो पाइल बिंदी और चूडी में बिखने लगते हो यहीं हमारी पतन का कारण है हमारे जैसे लोगों का दुक्सान नहीं कर सकते यह लोग तो यह लोग चांते हैं एकल सिच्छा नीर्थ लागू होना चाहिए हम अपने उन पहनों से भी कहेंगे उन भाईनों से भी कहेंगे जो टीचर है और 50,000, 60,000, 70,000 रुपे उठा रहे हैं और अपने बच्चों को इंगलिस मेडियम में पढ़ा रहे हैं सरा मानी चाहिए ऐसे टीचरों की नौगिनी ठील लेनी चाहिए आपको अपने उपर भरोसा नहीं है सरकार से पैसा लेना चाहते हो और अपने बच्चों को प्राइवेट पढ़ाना चाहते हो जब दक सिच्छा का एकी करण नहीं होगा और जब दक आप लोग अपनी बेटियों को और अपने बच्चों को सिच्छा मश्च है और याद कर दीजिएगा हर इंसान के अंदर भगवान बसता है अपनी दागत को पैचा लिए और अपनी बच्चियों को पढ़ाईएगा जरूर जब आप पढ़ाईएगी तो एक बेटी दो परिवार को पालती है दो परिवार को सिच्छित करती है आप लोग यहाँ आए और भी कई ज़ग जातों होंगे जब तक आप लोग खुद नहीं सोचेंगे जब तक आप लोग नहीं अपना ध्यान देंगे कुछ नहीं हो सकता है आप लोग मेरी जो माताय पहने है अगर बोच आजाए तो बहुत कुछ संभव है हम चाहेंगे हमारी भी पार्टी यह जैसे समने पार्टी बनाई हमारी भी पार्टी है लोग का अंत्री जन्वादी पार्टी और भाया मेरे हम इसमें बात में नहीं आए है हमी लोग मिलके हम इंद्रीजित भाया राम सुरत पडेल पार्टी पार्टी बनाए है यह हमारी ही पार्टी है हम पीच में नहीं आए जो की लडाईया लड़ता है गरीब जन्दा की लडाईया लड़ता है किसानों की लडाईया लड़ता है हमारा पैसा जो गंडck dwell नहीं मिलता है उसमें प्यार्ज नहीं मिलता है इसके लिए हमने 37 दिन पर जीतर घर हमारा पैसा कंपनियों के पास मैं तो हमको में मिलना है हमारे यहां घट लिगा बहुत बड़ा प्रॉड़ अधर है हमारे लखीन पूर जीता को तो भटोली के लिए भी हमने लड़ाई लड़ी थी, हमको पता ही नहीं है, कि जब आपका गन्ना वहां फैक्टरी में पहुंच जाता है, वहां जितने दिन आप रुखेंगे, आपके खाने का, आपके रहने का, आपके सोने का, सब फैक्टरी की जिम्मेदारी होती है, अगर पर आप बैल और गाड़ी से गए हैं तो पहलों का चारा का जिनमा दर्भी उनी का होता है पैट्रियों का ये लड़ाई में अब 17 दिन में लड़े हैं हमारे यहां पे गजना माफिया बहुत हैं खर्जी सट्टा वाले उसके लिए भी एक गाउं पर तै बहुत ही खुर्द जहां पर हमने एक अपने फाई के नाम से अपनी केसर लगा दिया वाहां पर जैसे इंप परजी सट्टा बंद हुए उनका घर देलिया फर्जी सट्टा माफियाओं ने फिर मुझे मुझे वहाँ भागे जाना पड़ा मैंने गाँ आप दरीये कर नहीं घर से मत निकल लिया मेट ये गंडे में पहुच जाएए जब हम पहुचे अबारी से उतरते ही मैंने ललकार के का इन्हाने किया है ये मुझे लड़ो आप लो आपके फर्जी सट्टा के चकल में मुगरी बाज मी मर जाते हैं जिनके पासकर जमीन होती है उनकी पर्जीये नहीं आदी है तो इस तरह की बहुत सारी लगाईयां हम लड़ते लेते हैं अपने ज्याइमंच हमारा संग्ठन है और किसान हमारा जिसने अपने धैट का परिचे दिया